booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। कुछ चोर गए चाणक्य के घर करने चोरी, लेकिन उन्होंने चोरी नहीं की, क्योंकि सुनते हैं इस कहानी में। कहानी का शीर्षक है नीयत बदल गई। कहानी लिखी है Pratham Resource Centre, चित्रांकन Pratham Content Group, प्रकाशन Pratham Education Foundation. कहानी सुना रही है Asawari Doshi. बात दो ढाई हजार साल पहले की है। कड़ाके की ठंड पड़ रही थी। महामंत्री चाणक्य ने पाटलिपुत्र के महाराज चंद्रगुप्त मौर्य से आग्रह किया कि महाराज, ठंड का कहर बढ़ रहा है, हमें कुछ करना चाहिए। महाराज ने कहा, महामंत्री, खजाने का मुंह खोल दीजिए और पूरे राज्य में गरीबों को कंबल बंटवाइए। जिनके पास ओढ़ने की कोई सामग्री नहीं थी उन्हें कंबल दिए जाने लगे। चाणक्य के घर से ही कंबलों का वितरण हो रहा था। एक रात कुछ चोर दीवार में सेंध लगाकर चाणक्य के घर में घुस गए। कंबल के ढेर लगे हुए थे, जिसमें से वे चुपचाप कंबल चुराकर ले जाने लगे। सहसा उनकी नजर चाणक्य पर पड़ी। वे चारपाई पर अपना पैर सिकोड़े सिर्फ चादर ओढ़े सो रहे थे। चोर अचरज में पड़ गए। एक ओर कंबलों का ढेर, दूसरी ओर ठंड से ठिठुरते चाणक्य। उनका मन ग्लानि से भर उठा। उन्होंने कंबलों को वही छोड़ दिया और चाणक्य को जगाते हुए कहा, हम लोग चोरी की नीयत से यहाँ आए थे, लेकिन आपको देखकर हम लोगों की नीयत बदल गई। महामंत्री हमें क्षमा करे, लेकिन ये भी बताए कि इतने कंबल के बावजूद भी उसे छोड़ सिर्फ एक चादर ओढ़े ठंड में ठिठुर रहे हैं आप। चाणक्य ने कहा, एक तो जिनके पास ओढ़ने के लिए कुछ नहीं है उन्हें ही ये कंबल मिलने हैं। दूसरे, मेरे पास तो एक चादर भी है जिससे मेरा हक उन पर नहीं बनता है। तीसरा, ये कंबल जनता के पैसे के हैं, इस पर जनता का ही हक है। मेरा काम तो उसे उन तक पहुंचाना है, फिर भला कैसे मैं इन कंबलों का उपयोग कर सकता हूं? चाणक्य की बात सुन चोरों के सिर शर्म से झुक गए। वे अपने महामंत्री से क्षमा मांगते हुए उनके बारे में सोचते विचारते वापस लौट गए।
कैसी लगी ये कहानी? और ऐसी बहुत सारी कहानियां सुनने के लिए booksthatspeak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा, YouTube पर और अलग-अलग पॉडकास्टिंग चैनल्स पर। हमारी Website है www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।